Hello everyone, welcome back to Rankers Foundation. तो आज के इस लेक्चर में हम लोग एक नया टॉपिक शुरू करने वाले हैं जिसका नाम है पॉलिनोमियल्स। और पॉलिनोमियल्स शुरू करने से पहले हम लोग कुछ बेसिक अलजेब्रा के बारे में पढ़ेंगे। अलजेब्रा की छोटी छोटी बातें, बेसिक बेसिक बातें जो कि हम लोग पहले भी पढ़ चुके हैं जूनियर क्लासेस में, आज उसे हम लोग फिर से रिवाइज करेंगे। और उसके बाद फिर हम लोग पॉलिनोमियल्स का डेफिनेशन पढ़ेंगे। हम लोग कोई एक्सप्रेशन को देख करके ये अंदाज़ा लगाएंगे, जान पहचान करेंगे कि क्या वो पॉलिनोमियल है या नहीं है। मतलब हम लोग पॉलिनोमियल को पहचानना सीखेंगे कि वो कैसा दिखता है। तो उससे पहले हम लोग अलजेब्रा शुरू करते हैं, अलजेब्रा की छोटी छोटी बातें। तो अलजेब्रा में सबसे पहले x plus y plus z plus 9x plus 2y, इस तरह से अगर कोई चीज़ लिखी हुई हो तो इसे हम लोग कहते हैं अलजेब्राइक एक्सप्रेशन। इसके बारे में आपने पहले भी सुना होगा। तो अलजेब्राइक एक्सप्रेशन कहते किसको? अलजेब्राइक एक्सप्रेशन वेरिएबल्स और कांस्टेंट्स का एक ग्रुप होता है जो कि डिफरेंट साइंस से कनेक्टेड होता है, अलग अलग साइन से। फॉर एग्जाम्पल प्लस से, माइनस से, मल्टीप्लिकेशन से या डिवीजन से। ये चारों में से जो भी फंडामेंटल operations होते हैं मैथमेटिक्स के, हम लोग बचपन में यही तो सीखे सबसे पहले, जोड़ घटाओ गुना भागा, ठीक है। तो ये पूरे मैथमेटिक्स में बहुत ही बेसिक चीज़ होता है, चारों जो ऑपरेशन होता है सबसे बेसिक होता है। तो ये चारों से कनेक्टेड हो, बहुत सारे वेरिएबल्स और बहुत सारे कांस्टेंट, तो वैसे चीज़ को जो भी हमने लिखा वैसे ग्रुप को हम लोग अलजेब्राइक एक्सप्रेशन कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे आप लोग देखिए बहुत सारे वेरिएबल है, x y z, x y, कुछ कॉन्स्टेंट्स भी है 9 2, और ये आपस में कैसे कनेक्टेड है? ये देखिए, ये प्लस से कनेक्टेड है, ये प्लस से प्लस है, ये दोनों मल्टीप्लिकेशन से, ये दोनों मल्टीप्लिकेशन से, तो यहाँ पे प्लस और मल्टीप्लिकेशन से कनेक्टेड है। तो इसलिए हम लोग इसे क्या कह सकते हैं कि हाँ ये एक अलजेब्राइक एक्सप्रेशन है। और ऐसा कोई ज़रूरी नहीं कि सिर्फ प्लस और मल्टीप्लिकेशन से ही कनेक्टेड हो, माइनस से और डिवीजन से भी वो कनेक्टेड हो सकते हैं। और भी हम लोग आगे एग्जाम्पल्स देखेंगे जहाँ पे ये दिखेगा। अब यहाँ पे वेरिएबल्स क्या होते हैं? वेरिएबल्स आपने बहुत मतलब एक दो साल से हम लोग वेरिएबल्स के बारे में सुन रहे हैं। Variable variable A B C D x y z, let कुछ भी हम लोग मान लेते हैं, let it be x y z। तो ये वेरिएबल है क्या?
तो देखिए वेरिएबल का अगर हम लोग वर्ड मीनिंग के बारे में बात करें, उसका जो शाब्दिक अर्थ है, मतलब ये जो शब्द है इसका क्या मतलब है वेरिएबल का, तो वेरिएबल वर्ड जो है वो बना है वेरी से। वेरी, VARY, very का मतलब क्या होता है, जब कोई चीज़ बदले तो उसे हम लोग कहते हैं वेरी। यानी वेरिएबल कोई ऐसा चीज़ है जो कि बदल सकता है, जबकि कांस्टेंट एक ऐसा चीज़ है जो कि नहीं बदलेगा। कांस्टेंट वर्ड का मतलब होता है फिक्स्ड, उसकी वैल्यू नहीं बदलती। फॉर एग्जाम्पल मान के चलिए मेरे पास कोई बॉक्स है और या मेरा पॉकेट है, ठीक है, और इसमें मैंने अभी 100 रुपीज़ डाल दिया और इसे बिना कुछ इसे छेड़छाड़ किए हुए एक घंटे के बाद मैं आपसे अगर पूछूं कि बताइए मेरे पॉकेट में कितना मनी है, और पहले से कुछ मनी नहीं था और ना ही मैंने इसके साथ कुछ छेड़छाड़ की, मतलब ना ही कुछ ऐड किया ना ही कुछ सब्ट्रैक्ट किया, तो अगर मैं आपसे पूछूं कि कितना मनी है मेरे पॉकेट में, तो आपका जवाब क्या होगा? आपका जवाब होगा कि 100 रुपीज़ है। क्यों? क्योंकि वो फिक्स्ड है, ऐसा नहीं कि 100 का अपने आप 101 हो जाए या 99 हो जाए, खुद से ऐसा नहीं हो सकता है। तो वो चीज़ को हम लोग क्या कहते हैं, कांस्टेंट। लेकिन अगर मैं आपको नहीं बताऊं कि मेरे पैकेट में कितना पैसा है, आपको नहीं बताऊं और डायरेक्ट आपसे पूछूं कि बताइए कि मेरे पैकेट में क्या कितना पैसा है, तो वो चीज़ आपके लिए क्या है, अज्ञात है। कितना भी अमाउंट हो सकता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा नहीं हो सकता है, ठीक है, पॉकेट का साइज उतना बड़ा नहीं है और उतना बड़ा अमाउंट भी नहीं है, लेकिन फिर भी आपके लिए बहुत ही वो अज्ञात हो जाएगा वो चीज़ कि आप समझ नहीं पाएंगे कि क्या आंसर देना है। तो वैसे कंडीशन में हम लोग क्या करते हैं, हम लोग मान लेते हैं कि अच्छा होगा आपके पैकेट में एक्स होगा, वाई होगा, जेड होगा। तो जब भी हमें मैथ्स में कभी भी अगर हम लोगों को कुछ पता नहीं हो, ठीक है, कोई वैल्यू पता नहीं हो, जो वैल्यू अज्ञात हो, उससे हम लोग वेरिएबल्स से डिनोट करते हैं, वेरिएबल्स से उसको दर्शाते हैं कि अच्छा ये चीज़ हमें नहीं मालूम है, इसलिए हम लोग इसे x y z a b c d कुछ मान लेते हैं। तो जब भी वेरिएबल्स या कांस्टेंट्स एक दूसरे से बहुत तरह के साइंस से कनेक्टेड हो, बहुत तरह के साइंस मतलब 4 fundamental operations plus minus multiplication और डिवीजन से कनेक्टेड हो, तो वैसे ग्रुप को हम लोग क्या कहते हैं, अल्जेब्राइक एक्सप्रेशन। और कुछ एग्जांपल हम लोग देखते हैं, x y minus z plus 6 plus 2y minus 3 by x, ये भी क्या है, एक अल्जेब्राइक एक्सप्रेशन है। क्यों? क्योंकि ये भी देखिए बहुत सारा वेरिएबल्स रखा है अपने आप में, बहुत सारा कॉन्स्टेंट्स भी है इसमें और सब कनेक्टेड है, प्लस माइनस से कनेक्टेड है, डिवीजन से भी कनेक्टेड है, मल्टीप्लिकेशन से भी कनेक्टेड है, तो ये भी अल्जेब्राइक एक्सप्रेशन है। अब यहाँ पे एक वर्ड आता है जिसे हम लोग कहते हैं टर्म।
टर्म, ठीक है। तो टर्म किसे कहते हैं? तो जब भी कोई अल्जेब्राइक एक्सप्रेशन दिया हुआ हो और वो चीजें प्लस और माइनस से कनेक्टेड हो तो उसको हम लोग काउंट करते हैं और उसी को हम लोग टर्म्स कहते हैं, number of terms. For example यहां पे देखिए इस एक्सप्रेशन में कहां कहां कौन कौन से वेरिएबल्स या कांस्टेंट्स के ग्रुप है जो कि प्लस, सिर्फ प्लस और माइनस से कनेक्टेड होने चाहिए। तो ये है, उसके बाद फिर ये एक हो गया एक ग्रुप, ये दूसरा ग्रुप, ये तीसरा ग्रुप, ये चौथा ग्रुप। देखिए ये मल्टीप्लाई आपस में तो मल्टीप्लाई से कनेक्टेड है, लेकिन पूरे एक्सप्रेशन से ये प्लस से कनेक्टेड है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, एक अपने आप में एक अलग ग्रुप हो जाएगा, ठीक है, अपने आप में एक टर्म हो जाएगा, ये भी अपने आप में एक टर्म हो जाएगा। तो कितना टर्म हो गया यहाँ पे, 1 2 3 4 5, यानी जो भी प्लस और माइनस से सेपरेटेड होगा उसको हम लोग काउंट कर देंगे, वही हमें नंबर ऑफ टर्म्स बताएगा। यहाँ पे बताइए 1 2 3 4 5, यहाँ पे भी नंबर ऑफ टर्म्स 5 है, तो इसे हम लोग कहते हैं टर्म्स। अब टर्म्स जो होते हैं वो दो तरह के होते हैं, लाइक टर्म्स और अनलाइक टर्म्स। लाइक वर्ड का मतलब आप लोग समझते ही हैं, साइंस में हम लोग पढ़ते थे like charges repel each other while unlike charges attract each other. तो लाइक का मतलब क्या होता है, जो एक जैसे हो, है ना। तो यहां पे देखिए कौन एक जैसे है। देखिए जो भी वेरिएबल्स के ग्रुप को या फिर ये कहे कि जो भी टर्म्स को हम लोग आपस में ऐड कर पाए या सब्ट्रैक्ट कर पाए, वैसे टर्म्स को हम लोग लाइक टर्म्स कहते हैं। अगर मैं आपसे एक सिंपल सा सवाल पूछूं कि आपके पास एक बुक है, ठीक है, आपके पास एक बुक है और दो कॉपीज है, आप मुझे जोड़ करके बताइए कि आपके पास कितने बुक हुए। तो बुक तो आपके पास एक ही होगा, क्योंकि कॉपी अलग चीज है, बुक अलग चीज है। हम ऐसा नहीं बोल सकते कि मेरे पास 3 बुक हो गए, एक बुक प्लस दो कॉपी इक्वल टू 3 बुक नहीं होंगे। एक बुक प्लस दो कॉपी इक्वल टू एक बुक प्लस दो कॉपी ही रहेगा। मतलब कि हम लोग इसे आपस में नहीं जोड़ सकते, क्यों? क्योंकि ये अलग क्वांटिटीज है। तो उसी तरह से मैथमेटिक्स में जब वेरिएबल्स डिफरेंट हो, अलग अलग हो, तो हम लोग उसे आपस में ऐड या सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते। मल्टीप्लाई या डिवीजन हम लोग कर सकते हैं, लेकिन ऐड और सब्ट्रैक्शन नहीं कर सकते। फॉर एग्जाम्पल देखिए यहाँ पे x है, ठीक है, कितना x है ये, इसके आगे जब कोई नंबर ना लिखा हो यानी यहाँ पे 1 छुपा हुआ होता है, ठीक है, यानी ये एक x है। फिर और कहीं x है क्या? हाँ, यहाँ पे x है, यहाँ पे कितना x है, 9x है। तो आप ऐसे समझ सकते हैं कि यहाँ पे एक कॉपी है, यहाँ पे 9 कॉपी है, ठीक है, तो टोटल कितने कॉपी हो गए, 10 कॉपी। लेकिन y ये अलग चीज़ होगी, अब ये हो सकता है पेन हो, तो एक y और दो y कितना y हो जाएगा, 3y हो जाएगा। Z के साथ उसको नहीं जोड़ सकते, z कुछ और क्वांटिटी होगा, हो सकता है चेयर हो, चेयर हो तो आपस में नहीं जोड़ सकते। तो इसका जो आंसर है वो क्या हो जाएगा, 10x plus 3y plus z। उसी तरह यहाँ पे भी देखिए, यहाँ पे भी कोई लाइक टर्म है क्या? यहाँ पे कोई भी लाइक टर्म नहीं, क्यों? क्योंकि यहाँ पे एक्स वाई है, लेकिन एक्स वाई देखिए एग्जैक्टली वेरिएबल्स का ग्रुप होना चाहिए, ठीक है। मतलब यहाँ पे जैसे x था और यहाँ पे भी x था, तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ x रह जाएगा तो वो लाइक हो जाएगा। मतलब कि यहाँ पे देखिए x है, ठीक है, इस टर्म में x है, यहाँ पे भी x है, लेकिन ये दोनों लाइक टर्म्स नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे x नीचे है, और सिर्फ अगर मान के चलिए यहाँ पे एक और टर्म होता प्लस x, तो ये दोनों भी लाइक टर्म्स नहीं है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे सिर्फ इकलौता x है, जबकि यहाँ पे x के साथ y भी है, तो ये दोनों भी लाइक टर्म्स नहीं है। एग्जैक्टली वेरिएबल्स का ग्रुप सेम होना चाहिए, कांस्टेंट डिफरेंट रहे उससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन वेरिएबल्स का जो ग्रुप है पूरा का पूरा ग्रुप सेम होना चाहिए। मतलब अगर हमें इस एक्सप्रेशन में एक लाइक टर्म चाहिए तो हम लोग अगर कुछ ऐसा लिखें 6xy, तब हाँ हम लोग बोल सकते हैं कि ये दोनों क्या है, लाइक टर्म्स है, क्योंकि यहाँ पे भी xy है, यहाँ पे भी xy है। तो ये चीज़ है लाइक टर्म्स का डेफिनेशन। और लाइक टर्म्स के जस्ट अपोजिट क्या हो गया, अनलाइक टर्म्स, जो कि देखने में एकदम डिफरेंट हो, जिसे ना आपस में हम लोग ऐड कर सकते हैं और ना ही सब्ट्रैक्ट कर सकते। तो ये चीज़ों को आपको ध्यान रखना है, क्यों? क्योंकि अलजेब्रा में ये एडिशन और सब्ट्रैक्शन में बहुत काम आएगा। कुछ क्वेश्चंस हम लोग देखते हैं, सिंपल सिंपल क्वेश्चंस, तुरंत बनने वाले questions. 6x plus 2y plus 3x plus 4z plus y minus z। इसे जल्दी से कैलकुलेट कीजिए, तुरंत ऐड करना है, सब्ट्रैक्ट करना है। 6x plus 3x 9x हो जाएगा, और तो x वाला और कोई ऐसा लाइक टर्म नहीं है, 9x। 2y plus y कितना हो जाएगा, 3y हो जाएगा, ठीक है। 4z में से एक z चला जाएगा तो कितना बचेगा, 3z बच जाएगा। सिंपल क्वेश्चन था।
Next 6xy plus 2y plus 3xy minus 4xz और फिर प्लस 5yx। अब यहाँ पे एडिशन और सब्ट्रैक्शन कीजिए। तो क्या करना हमें, पूरे ग्रुप्स को देखना है। यहाँ पे तो सिंगल सिंगल वेरिएबल्स थे, यहाँ पे ग्रुप है, xy है, तो और कहीं xy है क्या? हाँ यहाँ पे, यानी ये दोनों लाइक टर्म्स हो गए। और कोई है क्या? देखिए ध्यान से, ये है क्या लाइक टर्म? देखिए यहाँ पे x है, यहाँ पे भी y, बस हमने इसका जो पैटर्न है वो उल्टा कर दिया है, ठीक है। यहाँ पे xy था, यहाँ पे हमने yx लिख दिया, लेकिन ये भी क्या है, है तो सेम ही ग्रुप। अगर हम लोग 2 × 3 करें या फिर 3 × 2 करें, ये तो आपस में मल्टीप्लिकेशन में ही है। इतना हमें पता है कि y और x दोनों के बीच में कोई साइन नहीं है, मतलब क्या हो रहा होगा, मल्टीप्लिकेशन हो रहा होगा। यहाँ पे भी x और y है, दोनों के बीच में क्या हो रहा होगा, मल्टीप्लिकेशन हो रहा होगा। तो 2 × 3 करे या 3 × 2 करे, बात तो सेम ही है, आएगा तो 6 ही, ठीक है। ये ऑर्डर मैटर नहीं करता, 2 × 4 करे या 4 × 2 करे, कितना आएगा, 8 ही आएगा। तो ये ऑर्डर मैटर नहीं करता है किसे पहले लिखे किसे बाद में, मैटर क्या करता है कि वो सारे चीजें यहाँ पे है या नहीं है, ठीक है। तो ये दोनों क्या हो जाएगा, तीनों लाइक टर्म हो जाएगा। तो 6 3 9 और 5 9 5 14 xy, 2y कोई नहीं है, इकलौता है, माइनस 4xz। तो ये हो गया कंप्लीट। इससे ज़्यादा हम लोग कुछ एडिशन या कोई और ऑपरेशन नहीं कर सकते। नेक्स्ट अगर दिया हुआ हो कुछ इस तरह से 6x square y plus 2xy square plus 3xy plus 4yx plus 9xyx, और कुछ ले लेते हैं माइनस 8yxy। चलिए इसे कैलकुलेट कीजिए जल्दी से। सबसे पहले हमें लाइक टर्म्स और अनलाइक टर्म्स को कैलकुलेट फाइंड करना है, तो वीडियो को पॉज करके आप कर सकते हैं इसे। X square y, x square y है क्या कहीं और? गौर से देखिएगा, एक्स स्क्वायर वाई और कहीं है एक्स स्क्वायर वाई, देखिए यहाँ पे एक्स स्क्वायर का मतलब कितना क्या होता है, दो एक्स है मल्टीप्लिकेशन में और एक वाई मल्टीप्लिकेशन में। ऐसा यहाँ पे भी तो है, यहाँ पे भी एक्स वाई एक्स है, तो यानी ये दोनों क्या हो जाएंगे, लाइक टर्म हो जाएंगे। ये दोनों लाइक नहीं हुआ क्योंकि यहाँ पे दो एक्स और एक वाई है, यहाँ पे एक एक्स और दो वाई है, तो दोनों तो अलग ग्रुप हो गया। यहाँ पे दो एक्स एक वाई और यहाँ पे एक एक्स और दो वाई है, तो ये और ये लेकिन क्या हो जाएगा, लाइक हो जाएगा। उसी तरह तो चलिए पहले इसे ऐड कर देते हैं, 9 और 3 12 एक्स स्क्वायर वाई। हम लोग जनरली अल्फाबेटिकल ऑर्डर में ही अरेंज करते हैं, मतलब यहाँ पे जैसे हमें वाई एक्स मिला हुआ था, ठीक है, तो वाई एक्स हम लोग यहाँ पे एक्स वाई की जगह वाई एक्स भी लिख सकते थे, लेकिन हम लोग क्या करते हैं, अल्फाबेटिकल ऑर्डर को ध्यान में रखते हैं कि एक्स पहले आता है ABCD में, तो ABCD तो आप लोगों को सबको याद ही होगा, तो ABCD में जो पहले आता है, पहले क्या आता है, एक्स आता है, तो एक्स को पहले लिखना फिर वाई को लिखना है। तो ये अल्फाबेटिकल ऑर्डर को आपको ध्यान में रखना है, और नहीं तो फिर आप ABCD revise कर सकते हैं। तो 12x square Y हो गया। उसके बाद फिर यहाँ देखिए एक्स वाई स्क्वायर है, यानी एक एक्स और दो वाई, और कहीं है क्या, एक एक्स दो वाई, डिटेक्ट कीजिए, यहाँ पे है एक एक्स और दो वाई, ठीक है, तो यानी ये दोनों भी लाइक टर्म्स हैं, लेकिन यहाँ पे डिफरेंट साइन है, यहाँ पे प्लस है और यहाँ पे माइनस है। तो हम लोग जानते हैं जब डिफरेंट साइंस हो तो क्या करते हैं हम लोग, सब्ट्रैक्ट करते हैं और जो जिसका वैल्यू बड़ा होता है उसका साइन लगाते हैं। तो कौन बड़ा है, 8 बड़ा है, तो यानी माइनस लगेगा, और ये सब्ट्रैक्ट हो जाएगा तो कितना हो जाएगा, 6xy square. देखिए आज बहुत बेसिक बात कर रहे हैं हम लोग, ठीक है, और अभी थोड़ा देर तक ये चलेगा, उसके बाद फिर हम लोग अच्छे लेवल पे आ जाएंगे। अभी थोड़ा देर ध्यान से देखते जाइए। 3xy, फिर यहाँ पे 4yx, ये दोनों भी क्या है, लाइक टर्म्स है, बस ऑर्डर अपोजिट है, तो 7xy हो जाएगा। हो गया सारा टर्म्स तो हो चुका है ऑपरेटेड। तो इस तरीके से हमें इन सारे क्वेश्चंस को करना है। एक और क्वेश्चन लेते हैं, उसका फिर से खत्म करते हैं। 9xyz plus 4x square y minus 16xyx plus 3xy square minus 9xyxy plus 6xy minus 8xz plus 11xyz और फिर minus 3xy x square y x square। हाँ, इसे कीजिए। तो लाइक टर्म्स चुनना स्टार्ट करते हैं हम लोग। X Y Z, X Y Z, अब देखिए एक्स वाई जेड को और तीन तरीके से लिखा जा सकता था, हो सकता था कहीं और मैं दे देता, चलिए एक दे ही देते हैं और 5yxz। तो ये दोनों क्या है, लाइक टर्म है, क्योंकि यहाँ पे भी एक्स वाई जेड, यहाँ पे भी एक्स वाई जेड, बस ऑर्डर अपोजिट है। मतलब ये कुछ इस तरह से हो गया कि 2 × 3 × 4 या फिर 3 × 4 × 2 या फिर 4 × 2 × 3, बात तो सब सेम ही है, ठीक है। तो यहाँ पे x y z, x y z और कहीं है क्या, एक्स वाई जेड यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी है, ठीक है। यहाँ पे ऑर्डर उल्टा है, यहाँ पे ऑर्डर सही है। तो 11 और 9 हो गया 20 और ये 25। हमें लिखना है ऑर्डर में x y z। X square y है क्या कहीं, x square y, x square y ये भी देखिए है, क्योंकि 2x 1 y, ठीक है। और कहीं 2x 1 y, यहाँ पे 2y 1 x है, 2x 1 y, 2x 1 y ये भी है, ठीक है। तो हमें ये 2x 1 y, 2x 1 y, ये दो, तो ये देखिए ये दोनों तो सेम साइन के हैं, माइनस माइनस तो ऐड कर देंगे, कितना हो जाएगा 16 और 3 कितना हो जाएगा 19 हो जाएगा। X square minus 19 x square y, और फिर उसमें से 4 चला गया तो 4 गया तो कितना बचेगा माइनस 15 एक्स स्क्वायर वाई। यहाँ पे साइन जो है वो माइनस का लगेगा, minus 15 x square y. Next x y square, x y square कहाँ है, ये है बगल में ही है, ठीक है, और कोई नहीं है। तो ये इसमें से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना आ जाएगा माइनस, क्योंकि ये बड़ा है माइनस हो जाएगा, और 9 में से 3 गया तो 6xy square बच गया ये 6xy, 6xy और है क्या, कहीं नहीं है, तो इसे ऐसे ही रखने देते हैं 6xy, फिर बच गया माइनस 8xz, ठीक है, z है ये। तो इस तरीके से हम लोग काम को करेंगे, ऐसे कैलकुलेशंस को करेंगे कि हम लोग पहले फाइंड करेंगे लाइक टर्म्स को और लाइक टर्म्स के साथ लाइक टर्म ही ऐड करेंगे या सब्ट्रैक्ट करेंगे। मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन हम लोग सिंपली जानते हैं क्या करना है। अगर दिया हुआ हो 9 into x into y into x into z, तो कैसे करेंगे हम लोग, और एक और चलिए कांस्टेंट ले लेते हैं 3। तो क्या करेंगे, पहले तो कांस्टेंट्स को मल्टीप्लाई कीजिए, तो 9 3 जा 27, और फिर वेरिएबल्स का को काउंट कीजिए, कितना है x, 1 x 2 x, तो x का पावर 2 हो जाएगा, y एक ही है, z भी एक ही है, तो ये हो जाएगा 27x² y z। ये सिंपल है, मल्टीप्लिकेशन बहुत ज़्यादा सिंपल है। तो चलिए अब हम लोग पॉलिनोमियल्स का डेफिनेशन पढ़ते हैं और कुछ एग्जाम्पल्स यहाँ पे हम लेंगे और आपको पहचानना है कि वो पॉलिनोमियल्स है या नहीं है। तो सबसे पहले पॉलिनोमियल का डेफिनेशन अच्छे से समझिएगा, और डेफिनेशन समझने से पहले एक और वर्ड होता है जो कि बहुत काम का है, डिग्री। डिग्री वर्ड का मतलब क्या होता है? तो कोई एक्सप्रेशन मैं लिख रहा हूँ 5x² plus 6x का power 9 plus 5y cube plus 3y का पावर 16। और जैसा कि आप देख सकते हैं ये एक अल्जेब्राइक एक्सप्रेशन है। तो यहाँ पे अगर मैं पूछूं कि बताइए कि सबसे हाईएस्ट डिग्री कितना है, मतलब हाईएस्ट पावर कितना है सबसे वेरिएबल का, तो x² नहीं, इससे बड़ा है, x का पावर 9, फिर y का क्यूब है, y का पावर 16, तो सबसे बड़ा पावर यहाँ पे कौन है, y का पावर 16। तो हम लोग बोलेंगे कि इस एक्सप्रेशन का जो डिग्री है वो कितना है, 16। ठीक है, डिग्री जो है वो 16 है। तो ये होता है डिग्री ऑफ एन एक्सप्रेशन। अब पॉलिनोमियल का जो डेफिनेशन होता है वो यही होता है कि जितने भी टर्म्स हो, ठीक है, जो भी हम कोई भी एक जनरल अल्जेब्राइक एक्सप्रेशन लिख दे तो उसमें जितने भी टर्म्स हो सबका जो वेरिएबल का पावर होगा वो हमेशा पॉजिटिव इंटीजर या जीरो हो सकता है, या फिर एक शब्द में कहे तो नॉन नेगेटिव इंटीजर होना चाहिए। नॉन नेगेटिव इंटीजर ही पावर होना चाहिए। पावर होना चाहिए, किसका पावर होना चाहिए? Power of the variables, variables, ठीक है। वेरिएबल का power non negative, non negative मतलब जो नेगेटिव नहीं, और इंटीजर मतलब समझ ही रहे, इंटीजर क्या होता है, 0 1 2 3 4 5, ये सब इंटीजर है, -1 -2। लेकिन नॉन नेगेटिव यानी जो नेगेटिव ना हो, यानी पॉजिटिव वाले तो होंगे ही, साथ साथ जीरो भी होगा, क्योंकि जीरो नेगेटिव तो नहीं है, वो भी नॉन नेगेटिव इंटीजर है। तो नॉन नेगेटिव इंटीजर ही पावर होने चाहिए वेरिएबल्स के।
अब बताइए इस एक्सप्रेशन को देख करके कि ये जो एक्सप्रेशन है वो POLYNOMIAL है या नहीं है। तो देखते हैं यहाँ पे, देखिए अगर बहुत सारे टर्म्स हो, ठीक है, और कोई एक टर्म हो जो कि POLYNOMIAL ना हो, ठीक है, कोई एक टर्म हो जो कि POLYNOMIAL ना हो, तो पूरा का पूरा एक्सप्रेशन POLYNOMIAL नहीं होगा। मतलब कि सारे टर्म्स POLYNOMIAL ही होने चाहिए, तब जाकर के पूरा एक्सप्रेशन POLYNOMIAL होगा। तो यहाँ पे हम लोग को एक एक टर्म को चेक करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे x का पावर 2 है, नॉन नेगेटिव इंटीजर है, 9 non negative integer, 3 non negative, 16, सारा के सारे पावर नॉन नेगेटिव इंटीजर, तो यानी ये POLYNOMIAL होगा, ठीक है। उसी तरह और कोई एग्जांपल देखते हैं, 6 स्क्वायर माइनस 5x का पावर -2 प्लस 6x, ऐसा कुछ दिया हुआ है, बताइए। तो देखिए यहाँ पे x का पावर 2 नॉन नेगेटिव है, x का पावर -2 नेगेटिव है, यानी ये वाला टर्म POLYNOMIAL नहीं है। ये वाला टर्म, ये दोनों टर्म्स POLYNOMIAL है, लेकिन चूंकि ये पूरा एक्सप्रेशन के बारे में पूछा रहा तो ये पूरा एक्सप्रेशन POLYNOMIAL नहीं होगा, क्योंकि एक टर्म POLYNOMIAL नहीं था। और कोई एग्जांपल देख रहे हैं, 5xy plus 3x का पावर 1/2 प्लस 5yz का पावर 3/2, ये POLYNOMIAL है या नहीं? तो देखिए फिर से यहाँ पे x का पावर कितना है, 1 है, y का पावर 1 अच्छा है, यहाँ पे x का पावर 1/2 है, 1/2 इंटीजर है क्या? नहीं, 1/2 तो फ्रैक्शन है। फिर यहाँ पे z का पावर भी 3/2, यानी ये सब फ्रैक्शंस है, और फ्रैक्शंस तो नहीं होने चाहिए, इंटीजर ही होना चाहिए, वो भी नॉन नेगेटिव, यानी ये POLYNOMIAL नहीं होगा, ठीक है, ये भी POLYNOMIAL नहीं होगा। 6x square plus 3z plus 5, तो यहाँ पे x का पावर 2 हो गया, POLYNOMIAL है ये वाला टर्म, ये वाला टर्म भी है क्योंकि z का पावर 1 है। यहाँ पे 5 के बाद कोई वेरिएबल ही नहीं है, तो कैसे करेंगे यहाँ पे? चलिए हम लोग यहाँ पे कोई भी वेरिएबल मान लेते हैं, a का पावर 0 कितना होता है? पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा था कि कोई भी वेरिएबल या कोई भी नंबर हो उसका पावर अगर 0 हो तो वो कितना होता है, 1 होता है। तो यानी हम लोग यहाँ पे 1 के जगह 5 को क्या लिख सकते हैं, हम लोग 5 इंटू 1 लिख सकते हैं, और 1 की जगह फिर क्या लिख सकते हैं, a का पावर 0 लिख सकते हैं। इसमें कोई हम लोग पाप नहीं कर रहे हैं, मैथमेटिक्स के नज़र में ये कोई पाप नहीं है, हम लोग कर सकते हैं ऐसा। ये बदल नहीं गया एक्सप्रेशन, एक्सप्रेशन अभी भी वही का वही है। तो यानी यहाँ पे a का पावर 0 है, ठीक है। आप चाहे तो कोई और भी ले सकते हैं, ठीक है, x भी ले सकते हैं। यहाँ पे हम लोग चूंकि x देख रहे हैं, चलिए x ही ले लेते हैं, ठीक है। x का पावर 0, तो ये 1 हो जाएगा, 5 इंटू 5 5 ही रह जाएगा, यानी पहले ही वाला चीज़ है। अब यहाँ पे देखिए ये तो है POLYNOMIAL, ये POLYNOMIAL है क्या? ये POLYNOMIAL है, क्यों? क्योंकि पावर क्या है, नॉन नेगेटिव इंटीजर, 0 तो नेगेटिव नहीं है, यानी ये भी POLYNOMIAL, तीनों टर्म्स POLYNOMIAL, तो पूरा का पूरा एक्सप्रेशन POLYNOMIAL होगा। सिर्फ 6 रखे, 6x square लिखे, ठीक है। बताइए ये POLYNOMIAL है क्या? पावर पॉजिटिव है, नॉन नेगेटिव है, इंटीजर है, हाँ होगा। अगर सिर्फ कोई कांस्टेंट हो, 8 हो, तो ये POLYNOMIAL होगा क्या? फिर वही चीज़ करना हमें, मान लेना कोई वेरिएबल पावर 0, पावर 0 तो हो सकता है क्योंकि नॉन नेगेटिव, नेगेटिव नहीं होना चाहिए, 0 नेगेटिव नहीं है और इंटीजर भी है, तो ये POLYNOMIAL होगा। यानी जितने भी कांस्टेंट्स होंगे सब के सब POLYNOMIAL के एग्जाम्पल हैं। तो अभी मैं कुछ क्वेश्चंस दूंगा, आपको बताने हैं, आइडेंटिफाई कर रहे हैं कि कोई कौन सा एक्सप्रेशन POLYNOMIAL है और कौन सा नहीं है। पहला question, 6x square plus 3yz plus 5 root x। Second question, 19xy का square plus 3z plus root 2 into x। Third, 5x का power 2/3 plus 6z। Next, 6x का power -5 plus 8z square, ठीक है। Next, root 8x square plus root 3 yz। Next, 6xy plus 5 by x। फिर 18xz plus 5x का पावर x into, चलिए इंटू लिख लेते हैं, xy। चलिए बताइए ये सारे एक्सप्रेशंस POLYNOMIAL है या नहीं। आप लोग वीडियो पॉज करके देख सकते हैं, एक बार चेक कर सकते हैं। पहला expression 6x square plus 3yz plus 5 root x, ये POLYNOMIAL होगा या नहीं होगा? क्या करना हमें? पावर चेक करना है, पावर सारे टर्म्स का। यहाँ पे इंटीजर है, यहाँ पे भी y का पावर 1, z का पावर 1 इंटीजर है, यहाँ पे x का पावर कितना है, तो रूट का मतलब कितना होता है? रूट का मतलब होता है पावर 1/2, यानी यहाँ पे जो पावर है वो एक्चुअली में फ्रैक्शन है, इंटीजर नहीं है, तो फ्रैक्शन तो अलाउड नहीं है POLYNOMIAL में, यानी ये वाला चीज POLYNOMIAL नहीं है। सेकंड कीजिए, सेकंड सोचिए, तब तक कुछ और क्वेश्चंस मैं लिख देता हूँ। -2/3 xy plus 9 9/2 xy, ठीक है। फ्रैक्शंस नहीं होने चाहिए और नेगेटिव नहीं होने चाहिए। और फिर 6xy square, फिर 800, फिर रूट अंडर 5। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये POLYNOMIAL है या नहीं है? पावर चेक करते जाइए, x का पावर 1, y का पावर 2, POLYNOMIAL ये वाला तो है, ये भी है, z का पावर 1 है, ये POLYNOMIAL है क्या? अगर आपका जवाब है कि नहीं तो गलत है, और अगर आपका जवाब है कि POLYNOMIAL है तो सही है। क्यों? क्योंकि x का पावर यहाँ पे क्या है? 1 है, सही तो है, x का पावर 1 हो सकता है, नॉन नेगेटिव इंटीजर। इस पे ध्यान बिल्कुल मत दीजिएगा, ठीक है। जो वेरिएबल्स के आगे नंबर लिखे हुए हैं, जैसे यहाँ 19, 3, 6, 3, 5, इन पे आपका ध्यान नहीं होना चाहिए। आपको बस वेरिएबल्स का पावर चेक करना है, वेरिएबल्स के ऊपर कितना नंबर सवार है, ठीक है, वेरिएबल्स के सर पे कितना नंबर सवार है आपको ये चेक करना है। कोएफिशिएंट कितना भी हो सकता है, कोएफिशिएंट इसे हम लोग कोएफिशिएंट कहते हैं, जो भी वेरिएबल्स के आगे नंबर लिखे हुए हो उसे हम लोग कोएफिशिएंट कहते हैं। कोएफिशिएंट कुछ भी हो सकता है, बस वेरिएबल का जो पावर है, पावर वो नेगेटिव नहीं होना चाहिए, ना ही फ्रैक्शन होना चाहिए, बाकी वो जीरो हो सकता है या कोई भी पॉजिटिव इंटीजर हो सकता है। तो यानी ये POLYNOMIAL है क्योंकि यहाँ पे सारे पावर अच्छे अच्छे हैं, x का पावर 1, 2 इंटीजर है, सब इंटीजर, ठीक है। नेक्स्ट ये देखिए, यहाँ पे पावर क्या है? फ्रैक्शन है, यानी ये POLYNOMIAL नहीं होगा। ये देखिए पावर क्या है? नेगेटिव है, यानी ये POLYNOMIAL नहीं होगा। ये देखिए तो यहाँ पे पावर पॉजिटिव इंटीजर सही है, यहाँ पे भी पॉजिटिव पॉजिटिव सही है, होगा। √8 से कोई मतलब नहीं, √3 से कोई मतलब नहीं है। नेक्स्ट ये बताइए POLYNOMIAL है या नहीं? पावर 1 पावर 1 है, ये तो है, ये देखिए x अभी नीचे है, x को जैसे ही हम लोग ऊपर लाएंगे तो पावर कितना हो जाएगा, -1 हो जाएगा। तो ये तो POLYNOMIAL नहीं होगा क्योंकि पावर नेगेटिव हो गया, तो ये पूरा POLYNOMIAL नहीं होगा। नेक्स्ट ये बताइए, ये 1 1 ठीक है, अच्छा है, 1 1 ये ऐड हो जाएगा, x का पावर 2 हो जाएगा, y हो जाएगा, तो ये भी हो जाएगा POLYNOMIAL क्योंकि सारे के सारे पॉजिटिव इंटीजर है तो POLYNOMIAL होगा। ये यहाँ देखिए तो फ्रैक्शन है, नेगेटिव भी है, फ्रैक्शन भी होगा POLYNOMIAL, बिल्कुल होगा। क्यों? क्योंकि ये नेगेटिव, हमें कोएफिशिएंट से कोई मतलब नहीं है, है ना। एक्स वाई के आगे क्या लिखा हो कोई मतलब नहीं, ऊपर क्या लिखा 1 1, हाँ ठीक है, 1 1, हाँ ठीक है, होगा POLYNOMIAL. कोएफिशिएंट पे ध्यान नहीं देना है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी होगा ये, तो ये अभी हम लोग देख चुके थे, x का पावर कह सकते हैं यहाँ पे कितना 0 है, है ना, तो ये POLYNOMIAL होगा। ये होगा क्या, ये भी होगा। क्यों? हमें कोएफिशिएंट पे ध्यान नहीं देना है, x का पावर 0 है ना बगल में, 0 तो हो सकता है। चलिए नेक्स्ट बताइएगा, ये 3/2 ये POLYNOMIAL है क्या? हाँ है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे भी x का पावर 0 है, ठीक है, ये भी POLYNOMIAL होगा, ठीक है। तो इस तरह से बहुत सारे एग्जाम्पल्स हो गए हैं, और एक आध एग्जाम्पल चलिए अच्छा अच्छा और कर ही लेते हैं। 6x by y पर भी y plus 2z square, ये होगा POLYNOMIAL. तो यहाँ पे देखिए y y cancel हो जाएगा, x का पावर 1 बच जाएगा, यहाँ पे z का पावर 2, हाँ होगा, दोनों POLYNOMIALS है तो ये पूरा POLYNOMIALS होगा। अगर रहे question 5x y square by y cube plus 9x square by x, ये POLYNOMIAL होगा क्या? देखिए x है यहाँ पे, एक x ऊपर को कैंसिल कर देगा, बच जाएगा सिर्फ 9x, यानी x का पावर 1। यहाँ पे ऊपर कम है, है ना, तो हम लोग जानते हैं जब बेसिस सेम हो तो पावर क्या होता है, सब्ट्रैक्ट, तो 2 - 3 हो जाएगा। 2 - 3 कितना होता है, -1 होता है, तो y का पावर -1। POLYNOMIAL का डेफिनेशन से वो एग्री नहीं कर रहा है, यानी ये POLYNOMIAL नहीं होगा, ठीक है, कटम कुटुम। तो इस तरह से हमें ने बहुत सारे एग्जांपल्स देख चुके, ठीक है। अब आपको ये बताना है, हमने डिग्री के बारे में जाना था। डिग्री क्या होता है, हाईएस्ट पावर, ठीक है, किसमें, POLYNOMIAL में। POLYNOMIAL में हाईएस्ट पावर जितना है एक टर्म में जितना मैक्सिमम पावर है उसे हम लोग डिग्री करते हैं। तो जहां पे जो जो भी एग्जाम्पल हमारे पॉलिनोमियल्स हुए आपको उसमें डिग्री बताना है। ये तो POLYNOMIAL नहीं था, ये वाला देखिए, इससे शुरू करते हैं हम लोग। इसमें पावर कितने हैं देखिए, हाईएस्ट पावर कितना है, तो यहाँ पे देखिए x का पावर 1 है, यहाँ पे z का पावर 1 है, यहाँ पे y का पावर 2 है, तो इसमें डिग्री कितना हो जाएगा, डिग्री 3 हो जाएगा। 3 क्यों हो जाएगा? क्योंकि देखिए हमने बोला कि एक टर्म में जो हाईएस्ट पावर है, ठीक है, एक टर्म में, तो यहाँ पूरे टर्म में कितना पावर है, एक ही वेरिएबल है, उसका पावर 1 है, तो यानी यहाँ पे 1 हो जाएगा, यहाँ पे भी 1 हो जाएगा क्योंकि एक ही वेरिएबल। लेकिन यहाँ पे दो तरह के वेरिएबल्स हैं, अलग अलग हैं, लेकिन फिर भी हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे डिग्री निकालने के लिए, सिर्फ डिग्री निकालने के लिए पावर हम लोग ऐड करेंगे, 2 और 1 3, और हम लोग बोलेंगे कि ये डिग्री 3 है, इस POLYNOMIAL का डिग्री 3 है। मतलब हम लोग ये दोनों को कुछ मल्टीप्लाई नहीं कर सकते या कुछ भी नहीं कर सकते, क्योंकि ये दोनों तो डिफरेंट वेरिएबल्स है, हम लोग बस अगल बगल में लिख सकते हैं इसे, लेकिन पावर्स को हम लोग ऐड कर रहे हैं, कुछ कैलकुलेशन नहीं कर रहे हैं हम लोग, बस डिग्री निकालने के लिए, ठीक है। ऐसा नहीं कि इसका पावर्स कभी ऐड होता है, नहीं हो सकता है, क्यों? क्योंकि बेसिस तो सेम नहीं है, ठीक है। लेकिन हम लोग डिग्री निकालने के लिए, डिग्री ऐसे ही निकालते हैं, हम लोग पावर्स को ऐड कर देते हैं। सिमिलरली ये तो POLYNOMIAL नहीं है, ये भी नहीं है, ये है, इसमें डिग्री कितना होगा देखिए, यहाँ पे भी पावर 2 है, यहाँ पे भी पावर डिग्री 2 है, क्योंकि 1 1 ऐड हो जाएगा, तो यानी इस पूरे POLYNOMIAL का डिग्री 2 होगा, ठीक है। ये तो है नहीं, ये बताइए, तो ये यहाँ पे 1 है, ये यहाँ पे 1 है, यानी 1 1 2। यहाँ पे देखिए 1, फिर वे 1, फिर ये 1, यानी 3, हाईएस्ट 3 है, यानी डिग्री इसका कितना हो जाएगा, 3 हो जाएगा। फिर यहाँ पे देखिए 1 1 2 1 1 2, यानी यहाँ पे डिग्री 2 हो जाएगा। ये कितना हो जाएगा, 2 और 1 3 हो जाएगा। ये कितना हो जाएगा, 0 हो जाएगा डिग्री। ये 0, कॉन्स्टेंट्स के जो डिग्री होते हैं वो कितने होते हैं, 0। यहाँ पे भी 0। यहाँ पे बताइए, यहाँ पे देखिए पावर 2 है z का, यहाँ पे 1 है, तो यानी डिग्री कितना हो जाएगा, 2 हो जाएगा। ये तो POLYNOMIAL है ही नहीं क्योंकि, ठीक है, तो इसमें तो डिग्री नहीं पता चलेगा। तो इस तरीके से हम लोग पॉलिनोमियल्स के डिग्री को कैलकुलेट करते हैं। अब यहाँ पे जो वेरिएबल्स हम लोग ले रहे थे, कभी x ले रहे थे, कभी y ले रहे थे, कभी z, कुछ भी ले ले रहे थे, लेकिन हम लोग को थोड़े अच्छे साफ सुथरे पॉलिनोमियल्स पढ़ने हैं जहाँ पे वेरिएबल्स एक ही तरह का हो। ये सुविधा हमें अभी दी गई है कि जो वेरिएबल्स है वो एक ही तरह के रहेंगे, वेरिएबल्स नहीं बदलेंगे। मतलब जैसे कि हमने यहाँ पे लिखा था, यहाँ पे देखिए दो वेरिएबल यूज कर दिया हमने, ठीक है। तो इस तरह के एक्सप्रेशन हमें जल्दी दिखाई नहीं देंगे, अभी जो भी हमें पढ़ना उसमें हमें दिखाई देंगे ऐसे 5x² + 6x + 2, इस तरह के एक्सप्रेशन। यहाँ पे देखिए वेरिएबल सिर्फ सिंगल है, x ही है, लेकिन यहाँ पे x y दोनों का मिलावट है। तो इस तरह के पॉलिनोमियल्स के बारे में हमें पढ़ना है। अब देखिए पॉलिनोमियल्स को नंबर ऑफ टर्म्स के बेसिस पे डिवाइड किया गया है 3-4 वेराइटीज में। अगर कोई टर्म सिंगल हो, अकेले हो, ठीक है, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, मोनोमियल। फॉर एग्जांपल ये 3/2 3/2, और कोई एग्जांपल, हाँ 6xy square, तो ये भी एक टर्म, ये भी एक टर्म है, है ना, तो ये क्या हो जाएगा, मोनोमियल। मोनो मतलब होता है सिंगल, तो ये हो गया मोनोमियल। वहीं पे अगर दो हो, ठीक है, दो नंबर ऑफ टर्म्स हो, जैसे कि इसमें, ठीक है, इसमें दो नंबर ऑफ टर्म्स है, तो ये क्या हो जाएगा, बाइनोमियल, BI nomial. By मतलब टू होता है, आप लोग जानते होंगे। फिर ये क्या हो जाएगा, ट्राइनोमियल हो जाएगा। उसी तरह अगर चार टर्म्स हो, नंबर ऑफ टर्म्स अगर 4 हो, कोई एग्जाम्पल है वैसा क्या नहीं, ठीक है। अगर नंबर ऑफ, हाँ ये नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं, 4 हो अगर, तो वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा क्वाड्रानोमियल, ठीक है। उसके बाद फिर हम लोग, उसके बाद भी कुछ नाम होता होगा, लेकिन फिर हम लोग जनरली POLYNOMIAL ही बोल देते हैं, ठीक है। तो ये सारे टर्म्स आप लोग याद रखें। तो आज के लिए इतना ही, और मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में। अगले वीडियो में हम लोग इस तरह के एक्सप्रेशंस पे और डिटेल में बात करेंगे। तो मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में।